अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही अनोखी रेसिपी, जो Breakfast नाश्ते की रेसिपी है। गाइस, जब भी आपका दिल चाहे तब आप बनाकर इस रेसिपी को खा सकते हैं। आप इसके आगे समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी भी खाना भूल जाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने एक बड़े साइज का आलू लिया है। आलू को हमने कद्दूकस कर लिया है, आप देख ही सकते हैं। उसके बाद में हमने सब्जी ली है, देख सकते हैं। एक बड़े साइज का हमने शिमला मिर्च ली है, एक बड़े साइज का हमने गाजर लिया है गाइस, और एक हमने प्याज लिया है। हमने इनको भी कद्दूकस कर लिया है, आप देख सकते हैं। एकदम बारीक, जितना बारीक हो सके उतना बारीक आप इसको कट कीजिए सब्जियों को। यहाँ पर हमने चार से पाँच हरी मिर्ची ली है, इसको भी हमने बारीक कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक। तो हम यहाँ पे हस्बे जायका यानी ज़रूरत के मुताबिक अपने नमक डाल देते हैं और नमक डालकर हम इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं ताकि हमारी जो नमक है वो पूरे सब्जी में हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको नमक को बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। वो क्यों मिक्स करना है वो भी हम आगे आपको बताएंगे। तो चलिए अब इनको रख देते हैं इसी तरीके से साइड में और आगे की हम दूसरी तैयारी अपनी कर लेते हैं। तो हम इनको ढक कर कम से कम पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो चलिए अब हमने एक प्लेट लिया है, इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप आटा। आप देख ही सकते हैं हमने एक कप पहले बड़े कप से लिया है, उसके बाद में हमने यहाँ पर उसका आधा लिया है, यानी उसे छोटे वाले कप से हमने लिया है। तो हमने डेढ़ कप यहाँ पर गेहूं का नॉर्मल आटा लिया है, जो हमारे घर में रोज की रोटियां बनती हैं। यहाँ पर हम एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे, यानी मीठा तेल डाल देंगे और हम इनको डालकर बढ़िया से मिक्स करेंगे जब तक हमारे आटे हमें जो है जो इसके अंदर फ्लफ होती है, जैसे कि उड़ता है, जब तक वो बंद नहीं हो जाता, वो कम नहीं हो जाता, आटा हमारा दब नहीं जाता, तब तक हमें इनको अच्छे से हाथों से मिक्स करना है। जैसे कि आप देख ही सकते हैं इनके अंदर हल्की हल्की सी गुठलियाँ आ गई है। इसका मतलब ये है कि हमने आटे को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसको भी हम साइड में रख देते हैं। वापस से हमने पाँच मिनट के बाद अपनी सब्जी को लिया है। सब्जी को हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं सब्जी के अंदर कोई पानी अभी आपको नहीं दिख रहा है। उसके बाद में क्या करेंगे गाइस, जितना हो सके उतना आप सब्जी को एकदम अच्छे से दोनों हाथों की मदद से इनको बढ़िया से एकदम इनके पानी को दबा दबा कर निचोड़ कर निकाल देना है।
तो आप देख सकते हैं हमने किस तरीके से अपनी सब्जियों में से निचोड़ कर पानी निकाला है। बिल्कुल नहीं दिख रहा था कि इसके अंदर पानी है, लेकिन जब हमने सब्जियों को अपने एकदम बढ़िया से निचोड़ा है गाइस तो देख सकते हैं कितना सारा पानी इसके अंदर निकला है गाइस। एक छोटा कफ जो होता है उसके ही इतना पानी निकला है सब्जियों में से। ये था नमक लगाने का रीजन जो हमने आपको बताया था कि नमक जो है बहुत ही अच्छे से सब्जी में लगाइए। तो इसलिए जब हम नमक लगा के सब्जी में रख दिए थे तो हमारी सब्जी जो है इतना पानी छोड़ दी है गाइस। ये पानी निकालना बहुत ही ज़रूरी है आपको। अब इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसके अंदर नमक भी है, मिर्ची भी है और सारी सब्जियों का फ्लेवर भी है। अब इस पानी को हम आटे के अंदर डालेंगे, जो आटे को हमने तेल डालकर पोयम यानी हमने इनको अच्छे से मिलाकर रखा था। तो यहाँ पर हमने आटे में नमक नहीं डाला है क्योंकि हमने जो सब्जियों से पानी निकाला है उसके अंदर नमक है, तो इसलिए हम यहाँ पर नमक नहीं डालेंगे गाइस। जितना नमक हमें डालना था हमारे आटे के अंदर उतना नमक हमारी सब्जियों के पानी से ही कवर हो चुका है। अब यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा सा नॉर्मल सादा पानी डालेंगे और इसका एक टाइट हमें डो लगा लेना है। यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आटे को ज़्यादा नरम नहीं रखना है, ज़्यादा नरम नहीं गूंथना है। जितना हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे कम ही हमें गूंथना है, यानी उससे कम जो है हमें नरम रखना है। इसका टाइट डो हमें लगाना है, टाइट आटे को गूंथना है गाइस। जिस तरीके से हम पूड़ी का जो है आटा गूंथते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इनका आटा गूंथना है। तो चलिए इनको गूंथ लेते हैं। जब तक मैं इनको गूंथ रही हूँ तब तक मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें, क्योंकि एकदम न्यू रेसिपी है, ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले। जब आप लोग वीडियो को शेयर करोगे तभी तो हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिलेगा गाइस। और अगर अभी तक आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। यहाँ पर पानी जो हमने निचोड़ कर निकाल कर सब्जी को अपने रखा था, हमने सब्जी को ले लिया है गाइस। इसके अंदर हम अपनी कुछ ज़रूरी मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर हमने हाफ चम्मच गरम मसाला डाला है, हाफ चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल दिया है और हाफ चम्मच का हाफ हमने यहाँ पर चाट मसाला डाला है। ये मसाले से हमारी जो ये आलू, ये सब्जियों की फीलिंग हमने बनाई है गाइस, ये बहुत ही बेहतरीन लगेगी, बहुत ही चटपटी लगेगी। अब यहाँ पर हमें ना तो नमक डालना है ना तो मिर्ची डालना है, क्योंकि हमने काफ़ी मिर्ची डाली है। हमने कम से कम चार से पाँच मिर्ची कट करके डाली है, बड़ी साइज की, वो भी तीखी वाली है। यहाँ पर हमने नमक जो डाला था, आप लोग सोच रहे होंगे कि पानी तो नमक निकल गया है सब्जी से तो नमक कम हो गया होगा, लेकिन नहीं गाइस, उसी पानी को हमने अपने आटे के अंदर डालकर आटे को गूंथ लिया है। तो यहाँ पर नमक जो है वो कवर हो जाएगा।
तो इसलिए आप नमक को पहले ही ध्यान से डालिए कि हमें कितना नमक चाहिए। जिस हिसाब से हम पूड़ी वगैरह बनाते हैं तो हम फीलिंग बनाते हैं आलूओं की या फिर और किसी चीज़ की तो हम नमक डालते हैं। बिल्कुल उसी तरीके से आपको पहले सब्जियों के अंदर नमक को डालना है और उनको जो है इतना डालना है कि ताकि आलू, अरे सब्जियों और आटों के अंदर हमारी जो फीलिंग नमक है वो कवर हो जाए, यानी बराबर हो जाए। तो आप देख सकते हैं गाइस, हमने अब अपने आटे को दो भाग में यानी दो लोई हमने बना ली है। अब एक लोई को हम बेलेंगे और काफ़ी हमारा जो आटा था बड़ी लोई थी तो हम यहाँ पर खूब बड़ी सी रोटी बेल लेते हैं। लेकिन जो हम अपनी नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे हमारी ये रोटी थोड़ी सी मोटी रहेगी। आप देख सकते हैं ना, तो जितनी बड़ी हो सकती है उतनी बड़ी हम बेलेंगे। सिर्फ रोटी के जो हम घर में रोटी नॉर्मल बनाते हैं रोज़ का, उस रोटी से हमें हल्की सी इसको मोटी रखनी है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि हमने इसका जो लेयर है यानी जो साइज है उसको हमने कितना मोटा रखा है। तो देख सकते हैं सब तरफ से हमने बहुत ही अच्छे से अपने रोटी को एक बराबर में गाइस बेल लिया है। आप देख सकते हैं गाइस, तो देख सकते हैं इसकी लेयर कितनी है, हमने इसको कितना मोटा रखा है। आप साइज इसका देख सकते हैं, मीडियम साइज में है। तो चलिए अब जो हमने सब्जी अपनी नमक और मसाले सब डालकर हमने रखे हैं गाइस, उन सब्जियों को इसके ऊपर अच्छे से बिछा देंगे। यानी अच्छे से हमें फैलाना है, एक बराबर में फैलाना है। ऐसा नहीं कि कहीं पे ज़्यादा रहे कहीं पे कम रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं रखना है। एक बराबर में एहतियात से आपको सब्जियों को फैलाना है। तो थोड़ी थोड़ी सी चारों तरफ से हम किनारियों को छोड़ देंगे ताकि जब हम जो है इसका रोल बनाएंगे तो ये अच्छे से चिपक जाए। तो देख सकते हैं बहुत ही बारीकी से हमने इनको बिछाया है और बहुत ही कम जगह हमने छोड़ा है, सिर्फ आगे की तरफ हमने थोड़ा सा ज़्यादा जगह छोड़ा है। अब इस तरीके से दबा दबा कर इनका हम रोल बना लेते हैं बढ़िया से। और इनके साइडों को पहले हम पैक करेंगे, नहीं तो क्या होगा, हमारी जो सब्जी है वो निकल जाएगी। इस तरीके से देख सकते हैं ना, इस तरीके से हम इनको चिपका देंगे, हाथों से दबा देंगे और इनका हम प्यारा सा रोल बना लिए हैं। अच्छे से इनको सेट कर देंगे इस तरीके से। देख सकते हैं हल्का हल्का सा हाथों से प्रेस करेंगे ताकि हमारी जो सब्जी है वो अंदर अच्छे से सेट हो जाए। तो चलिए दूसरा भी इसी तरीके से हम रोल बना लेते हैं। तो जो हमने दूसरी वाली रोटी डो लगा, मतलब दो हमने लोई बनाई थी, तो उसका भी हम इसी तरीके से बना लेते हैं। तो वापस से गाइस मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर वीडियो पसंद आ रही है, अभी तक आप लोगों में, आप लोग वीडियो में बने हैं तो आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ गाइस। तो गाइस वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें इस तरीके से वीडियो देखने के लिए। जो घंटी वाला ऊपर का बटन होता है उसको ज़रूर दबा दें ताकि जो भी वीडियो मैं लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके और आप लोग इस तरीके से वीडियो डेली नई नई देख सकें।
तो चलो हमने दोनों रोल को बनाकर तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर हमने लिया है छन्नी, इसके अंदर हम तेल लगाएंगे और तेल मैं यहाँ पर हाथों से ही लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ऊपर साइड जो इसके हैं वहाँ से लेके नीचे तक हर तरफ से हम एकदम अच्छे से इसके ऊपर तेल को लगा देंगे। देख सकते हैं पीछे साइड भी हमने थोड़ा सा हाथ को मार दिया है, लगा दिया है। अब इसके अंदर हम जो अपना रोल बनाए हैं उनको रख देंगे। तो देख सकते हैं थोड़ी छन्नी से हमारी रोल थोड़ी सी बड़ी है, कोई बात नहीं है। तो देख सकते हैं गाइस हमने दोनों रोल को रख दिया है। अब कढ़ाई में हमने एक गिलास पानी डाल दिया है और पानी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम छन्नी को रख देंगे और इनको हम ढक देते हैं। ये पकने में बिल्कुल समय नहीं लेते हैं क्योंकि हमने इनको गेहूं के आटे से बनाया है और हमारी सब्जियां जो है वो भी हमने एकदम बारीक कट की थी। तो देख सकते हैं अब इनको हमने ढक दिया है गाइस और ढक कर इनको हम कम से कम जो है 10 मिनट तक इनको हम स्टीम कर लेते हैं, यानी पका लेते हैं। 10 मिनट में हमारी जो ये रोल है ये बिल्कुल पककर तैयार हो जाएगी। तो देख सकते हैं गाइस 10 मिनट हो चुके हैं। 10 मिनट के बाद चलिए हम आपको दिखाते हैं कि हमारा जो रोल है वो कैसा हुआ है। तो देख सकते हैं रोल बिल्कुल पककर तैयार हो चुका है। यहाँ पर हमने इनको ज़्यादा फास्ट नहीं रखा था, हमने यहाँ पर गैस को मीडियम रखा था। वो भी हमने सिर्फ एक गिलास पानी डाला था, तो पानी भी हमारा सूख चुका है और ये हमारी जो रोल है ये भी बिल्कुल पककर तैयार हो चुकी है। तो इनको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। ये हमने गेहूं के आटे से बनाया है तो ये बिल्कुल समय नहीं लेगा, निकलने में भी नहीं चिपकेगा। आप देख सकते हैं अभी गर्म है लेकिन फिर भी हमने इनको आसानी से निकाल लिया है। तो देख सकते हैं गाइस हमने बड़े-बड़े रोल बनाए थे तो इसलिए थोड़े से ऊपर जो थे दीवार पे तो ये थोड़े से टेढ़े हो गए हैं, फिर भी इससे कोई बात नहीं है। हल्का सा हम किनारों को कट करेंगे इनके, देख सकते हैं, ताकि इसकी जो लेयर है रोल की वो थोड़ी सी खुल जाए। ये क्यों खुल जाएगा इस वो भी हम आपको बताएंगे। तो थोड़ी सी किनारों को कट कर दीजिए। यहाँ पर गाइस मैं जो है एक रोल में 3 टुकड़े करूँगी, आप देख सकते हैं। तो हमें यहाँ पर एकदम बड़ा बराबर बराबर साइज में कट करना है, ऐसा नहीं कि छोटा बड़ा कट करना है। अगर आप चाहिए तो आप ये भी साइज में कट कर सकते हैं, वरना फिर आप इससे छोटे भी साइज में कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने छः देख सकते हैं, छः टुकड़े हमने यहाँ पर कर दिए हैं। एक में हमने 3 बनाया है और इसके साइडों को हमने निकाल दिया है। ये आप वैसे भी खा सकते हैं क्योंकि आपको पता है नमक वगैरह सब कुछ हमारे आटे में डला हुआ था, वरना आप इसको तेल में डालकर फ्राई भी कर सकते हैं जो हमने साइडों को निकाला है।
अब मैंने आपको रोल भी दिखा दिया कितने अच्छे से स्टीम हुए हैं, पके हैं। तो यहाँ पर हमने गैस के ऊपर तेल रखा है। तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि हमने इनको गेहूं के आटे से बनाया है। अगर तेल आपका ज़्यादा हीट रहेगा, ज़्यादा गर्म रहेगा तो डालते ही ये तुरंत जलने, जल जाएगा, पक जाएगा। ऊपर से आपको तो लगेगा कि ये पक गया है, लेकिन अंदर से जो है जैसा हमें स्वाद चाहिए वैसा नहीं आएगा। इसके अंदर एक अलग ही फीलिंग होती है जब हम इनको अच्छे से फ्राई करते हैं। जिस तरीके से समोसे का जो लेयर होता है, आटा होता है ऊपर का एकदम खस्ता होता है, बिल्कुल उसी तरीके से इसका भी जो आटा है ऊपर का वो लगेगा। सिर्फ आप हमारे बताए तरीके से एक एक चीज़ को फॉलो कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी भी हमने तेल को मीडियम ही रखा है और मीडियम आंच पर हमने इनको फ्राई करना है गाइस। तो यहाँ पर मैं मीडियम आंच पर इनको फ्राई कर रही हूँ और देख सकते हैं इनको उलट पलट कर सब तरफ से एकदम बढ़िया से मैं फ्राई करूँगी। ऐसा नहीं कि दोनों तरफ से सिर्फ फ्राई कर लें हो गया। यहाँ पर हमें इनके साइडों को भी इस तरीके से खड़े करके इनको जो है उलट पलट कर फ्राई करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख ही पा रहे होंगे कि हम इनको किस तरीके से फ्राई कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी फ्राई करना है। तो चलिए इसी तरीके से हम इनको फ्राई कर लेते हैं। और हमने जो बात आपको बताई थी कि हमें इनके साइडों को क्यों थोड़ा सा कट करना है, जब आप इनको थोड़ा सा कट कर दोगे इनके किनारों को, सिर्फ आपको एक तरफ से किनार, दोनों तरफ से किनारों को कट करना है गाइस, तो इससे क्या होगा, इसके अंदर की जो लेयर रहेगी वो खुल जाएगी साइडों की और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तेल का जो भाप रहेगा इसके अंदर जाएगा दोनों तरफ से और ये जो है बहुत ही अच्छे से फ्राई होगी। तो देख सकते हैं मैं मीडियम आंच पर इनको फ्राई कर रही हूँ, बिल्कुल समोसे की तरह ही एकदम खस्ते दिखने में ही लग रहे हैं, तो खाने में कितने स्वादिष्ट होंगे। और एक बात का आपको और ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपको ज़्यादा तेल डालकर इनको फ्राई नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा तेल डालकर डुबाकर इसको फ्राई करोगे तो इसके अंदर जो है सब्जियों के अंदर लेयर के अंदर तेल चला जाएगा, तो इसलिए हम जो है कम ही तेल में इनको फ्राई कर रहे हैं। आप देख सकते हैं गाइस, बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी फ्राई करना है। तो देख सकते हैं ना मैं किस तरीके से इनको फ्राई की हूँ और जो फ्राई हमारा हो चुका है उसको हमने निकाल लिया है। तो चलिए ये भी हमारे फ्राई हो चुके हैं और इनको भी हम रख देते हैं, निकाल लेते हैं गाइस। तो चलिए गाइस अब मैं आपको इनको गार्निश करके दिखाती हूँ कि ये हमारे जो नाश्ते हैं वो कितने अनोखे बने हैं गाइस। आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बने हैं। इसके आगे समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी भी गाइस फीके लगेंगे, इतने स्वादिष्ट हैं। और हमने इनको बिल्कुल एकदम हेल्दी तरीके से हेल्दी सब्जियों के साथ में बनाया है, आप देख ही पाए होंगे। तो चलिए गाइस वापस से रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए इस तरीके से वीडियो देखने के लिए।
एक बार इस नाश्ते को हमारे बताए तरीके से बनाकर देखिए, खुद आप बार-बार बनाने पर मजबूर हो जाएंगी इस नाश्ते को। चलिए फिर मिलेंगे नए वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।